नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है मेरे चैनल NCRT हिंदी ट्यूटर पर बक्षा 6 विशय हिंदी किताब बाल राम का था जो की बाल में की रामायन पर अधारित है उसका अध्याय दो जंगल और जनकपूर आज हम पढ़ेंगे आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब धन्यवाद चलिए शुरू करता है राजमहल से निकलकर महर्शी विश्वामित्र सर्यू नदी की ओर बड़े दोनों राजकुमार साथ थे उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुंचने के लिए विश्वामित्र ने आयोध्या के निकट नदी पार नहीं की दूर तक सर्यू के किनारे किनारे चलते रहे दक्षणी टट पर उसी टट पर जिस पर आयोध्या नगरी थी वे चलते रह नदी के गुमाव के साथ-साथ, राजमहल पीछे छूट गया, उसकी आकरी बस्ती भी निकल गई, चलते चलते एक तीखा मोड आया, तो सब कुछ दृष्टी से ओजल हो गया, राम और लक्षमर ने एक बार भी पीछे मुड कर नहीं देख, उनकी नजर सामने थी, महर्शी विश्वमित्र के सदे कदमों की ओर, सूरच की चमक धीमी पढ़ने लगे, शाम होने को आई, राजकुमारों के चहरों पर थकान का कोई चिन्द नहीं था, उत्साह था, वे दिन भर पैदल चले थे, और चलने को तयार थे, महर्शी अचानक रुके, उन्होंने आसमान पर पैर से उठती धूल में आदे चिपे हुए, हम आज रात नदी टट पर ही विश्वराम करेंगे, महर्शी ने पीछे मुड़ते हुए कहा, दोनों राजकुमारों के चहरे के बाव देखते हुए विश्वमित्र हलका सा मुस्कुराए, राम के निकट आते हुए उन्होंने कहा, मैं तुम दोनों को कुछ विद्याएं सिखाना चाहता हूँ, इन्हें सीखने के बाद कोई तुम पर प्रहार नहीं कर सकेगा, उस समय भी नहीं जब तुम नींद में रहो, राम और लक्षमर नदी में मुह हाथ दोकर लोटे, महर्शी के निकट आकर बैठे, आने तक महर्शी उनसे बात करते रहे, सुबह हुई, यात्रा फिर शुरू हुई, मार्ग वही था, सर्यू नदी के किनारे किनारे, चलते चलते वे एक ऐसी जगह पहुँचे, जहां दो नदियां अपस में मिलती थी, उस संगम की दूसरी नदी गंगा थी, महर्शी अब वाले आश्रमों के बारे में, वहां के लोगों के बारे में, वरिक्षों, वनस्पतियों के संबंध में, स्थानी इतिहास उसमें शामिल होता था, आगे की यात्रा कठिन थी, जंगलों से होकर, उस से पहले उन्हें नदी पार करनी थी, रात में ऐसा करना महर्शी अमित्र को उचित नहीं लगा, तीनों लोग वहीं रुख गए, संगम पर बने एक आश्रम में, अगली सुबह उन्होंने नाव से गंगा पार की, नदी पर जंगल था, घना, दुर्गम, सूरज की किन्ने धर्ती तक नहीं पहुंचती थी, इतना घना, वह डरावना भी थ अर और से जींगुरों की आवाज, जानवरों की दहार, करकश द्वनिया, राम और लक्षवन को आश्वस्त करते हुए महर्शी ने कहा, ये जानवर और वरनस्पतियां जंगल की शोबा है, इनसे कोई डर नहीं है, असली खत्रा राक्षशी तारका से है, वह यहीं रहती ह तुम्हें वह खत्रा हमेशा के लिए मिटा देना है, तारका के डर से कोई उस वन में नहीं आता था, जो भी आता तारका उसे मार डाल दी, अचानक आक्रमर कर देते, उसका डर इतना था कि उस सुंदर वन का नाम तारका वन पढ़ गया था, राम ने महर्शी की आग्या मा तारका गरश्ती हुई राम की और दोड़ी, दोनों बालकों को देखकर उसका क्रोध और भड़क उठा, जंगल में जैसे तूफान आ गया, विशाल काय पेड कांप उठे, पत्ते तूटकर इदर उदर उड़ने लगे, धूल का गना बादल चा गया, उसमें कुछ दिखा नहीं पड़ता था, फिर तारका ने पत्थर बरसाने शुरू कर दिये, राम ने उस पर बाण चलाए, लक्षमन ने भी निशाना साधा, तारका बाणों से घिर गई, राम का एक बाण उसके रिद्य में लगा, वहे गिर पड़ी, फिर नहीं उठ पाई, विश्वा मित्र बहुत प्रसंद हुए, उन्होंने राम को गले लगा लिया, उन्होंने दोनों राजकुमारों को सो तरह के नए अस्त्र शेस्त्र दिये, उनका प्रयोक करने की विदी बताई, उनका महत्व समझाया, महर्शी का आश्रम वहां से अधिक दूर नहीं था, लेकिन तब तक र मुक्त था, सुबह जंगल बदला हुआ था, अब वह ताड़का बन नहीं था, क्योंकि ताड़का नहीं थी, भयानक आवाजे गायब हो चुके थी, पत्तों से गुजरती हवा थी, उसकी सरसराहट का संगीत था, चड़ियों की चह चहाट थी, शान्ती थी, तस्वीर बद आश्रम वासियों ने उनकी आगवानी की, अभिननदन किया, उनकी प्रसन्नता दुगनी हो गई थी, महर्शी विश्वामित्र के आश्रम लोटने की खुशी, राम लक्षमन के आगमन का सुक्ष, विश्वामित्र यग्जी की तेयारियों में लग गए, अनुष्ठान प् महर्शी आश्वस्त थे, अनुष्ठान अपने अंतिम चरण में था, पूरा होने वाला था, कुछ ही दिनों में, पांच दिन तक सब ठीक ठाक चलता रहा, शान्ती से, निर्विग्न, लगता था कि राजकुमारों की उपस्थिती ने ये राक्षसों को भगा दिया है, रा नुष्ठान का अंतिम दिम, अचानक बिहानक आवादों से आस्मान भर गया, सुबाहू और मारीच ने राक्षसों के दल बल के साथ आश्रम पर धावा बोल दिया, मारीच प्रोदित था, यग्य के अलावा भी, इस बात से कि राम लक्षमन ने उसकी मा को मारा था, तारक के किनारे, वे मरा नहीं, जब होश आया तो ओटकर दक्षिन दिशा की और भाग गया, राम का दूसरा बाण सुबाहू को लगा, उसके प्राण वही निकल गए, सुबाहू के मरने पर राक्षस सेना में भगगर मचे, वे चीकते चिलाते भागे, कुछ लक्षमन के बाणो करते हुए पूछा, तब हमारे लिए क्या आगया है मुनिवर, महरशी ने राम को गले लगाया, कहा, हम लोग यहां से मिथला जाएंगे, महराज जनक के यहां, विदेर राज के दरबार में, मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों मेरे साथ चलो, उनके आयोजन में हिस्सा लेन सोन नदी पार कर विश्वा मित्र मिथला की सीमा के पास पहुँचे, अपने शिश्यों और राज कुमारों के साथ, वे गौतम रिशी के आश्रम से होते हुए नगर में पहुँचे, राजा जनक ने महल से बाहर आकर विश्वा मित्र का सौगत किया, अभी उनकी से खिचता जा रहा हूँ, ये राम और लक्ष्वन है, महराज दश्रत के पुत्र, मैं इन्हें अपने साथ लाया हूँ, आपका अद्बुत धनुश दिखाने, विदेहराज ने महरशी उनके शिश्यों और राजकुमारों के ठैरने की विवस्था की, एक सुंदर उध्या दी, शिव धनुश को यगिशाला में लाया जाए, शिव धनुश सचमच विशाल था, लोहे की पेटी में रखा हुआ था, पेटी में पहिये लगे हुए थे, आठ पहिये, उसे उठाना लगबग असंभव था, पहियों के साहरे खिसका कर उसे एक से दूसी जगे ले जाय जाता था, अनुचर मुश्किल से उसे खीचते हुए यगिशाला में ले आए, धनुश देखते ही विदेयराज एक पल के लिए उदास हो गए, उन्होंने कहा मुनिवत, मैंने प्रतिग्या की है, अपनी पुत्री सीता के विवा के संबंद में, जो यह धनुश उठाकर उ उसी के साथ सीता का विवा होगा, अनेक राजकुमारों ने प्रयास किया और लज्जित हुए, उठाना तो दूर, वे इसे हिला तक नहीं सके, परत्यंचा क्या चड़ाते, विदेयराज का संकेश समझ कर महर्शी विश्वरमित्र ने राम से कहा, उठो वत्स, यह धनुश देखो, राम ने सिर जुका कर गुरु की आज्या सुईकार की, आगे बढ़े, पेटी का धक्कन खोल दिया, राम ने पहले धनुश को देखा, फिर महर्शी को, गुरु का संकेश मिलने पर राम ने वह विशाल धनुश सहजी उठा लिया, यगिशाला में उपस्ति सभी ल जुकाया, उपर से दबाकर प्रत्यंचा खीची, दबाप से दनुश बीच से तूट गया, उसके दो तुकडे हो गए, बच्चों के खिलोने की तरह, यगिशाला में सन्नाटा चा गया, सब चुक थे, एक दूसरे के और देख रहे थे, सभागार की चुप्पी महराज जन जनक ने तोड़ी, उनकी खुशी का ठिकाना ना था, उन्हें सीता के लिए योग्य वर मिल गया था, उनकी प्रतिग्या पूरी होई, जनक राज ने कहा मुनिवत, आपकी अनुमती हो, तो मैं महराज दशरत के पास संदेश भीजू, बारात लेकर आने का निमंतरट, यह में शीग्र भेजना चाहिए, महराज शी के अनुमती से दूत आयोध्या भेजे गए, सबसे तेज चलने वाले रतों से, इस बीच जनक पूर में धूम मच गए, बारात के स्वागत के तयारिया होने लगी, नगर की पसंद्यता चरम पर थी, महराज जनक का संदेश मिलते ह आयोध्या में भी खुशी चा गए, आनन फानन में बारात तयार हुए, आथी, घोडे, रत, सेना, बारात को मिथला पहुँचने में पांस दिन लग गए, चनक पूरी जगमगा रही थी, हर मार्ग पर तोरन द्वार, हर जगे फूलों की चादर, एक एक कोना सुआसित, हर गर के प्रविश्द्वार पर वंदन वार, एक एक घर से मंगल गीत, मुख्य मार्ग पर दर्शकों की आपार भीड, लिड़कियों और छज्ज्यों से जहांकती महिलाए, एक नजर राम को देख ले, राम सीता की जोड़ी दिख जाए, विवा से ठीक पहले विदे राज ने महराज दशरत से कहा राजन, राम ने मेरी पतग्या पूरी कर बड़ी बेटी सीता को अपना लिया, मेरी इच्चा है कि छोटी पुत्री और मिला का विवा लक्षमन से हो जाए, मेरे छोटे भाई कुष धच को भी दो पुत्रियां है, मांडवी और शृत की इरती, कृ विवाह के बाद बारात कुछ दिन जनकपुरी में रुकी, बाराती भवों को लेकर आयोध्या लोटे तो रानियों ने पुत्र वद्वों के आरती उतारी, इस्त्रियों ने फूल बरसाए, शंक ध्वनी से गलियां गूंज उटी, यह आनन्द उत्सव लगातार कई दिनो तक चलता रहा, जैश्री राम, तो हमारा अध्याय दो जंगल और जनकपुर पूर्ण होता है, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगे, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, ताकि और भी नई वीडियो आप तक पहुंच सकें, धन्यवाद